DAV class seven maths chapter seven linear equations in one variable की brain teaser की वर्कशीट का क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास। The numerator of a fraction is six less than the denominator. एक फ्रैक्शन है, उस फ्रैक्शन का जो नोमिनेटर है वो डिनोमिनेटर से छः लेस है, यानी कि छः कम है, सिक्स कम है। If three is added to the numerator, अगर उस फ्रैक्शन के नोमिनेटर में थ्री ऐड कर दिया जाए, the fraction becomes equal to two by three. जो फ्रैक्शन है वो टू बाय थ्री के इक्वल हो जाता है। फाइंड द ओरिजिनल फ्रैक्शन, हमें ओरिजिनल फ्रैक्शन निकालना है। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? इसने पहली लाइन में ये कहा है कि जो नोमिनेटर है वो डिनोमिनेटर से सिक्स लेस है, तो हम डिनोमिनेटर को लेट करना पड़ेगा। लेट डिनोमिनेटर एक्स, डिनोमिनेटर को एक्स मान लेंगे तो नोमिनेटर कितना हो जाएगा, उससे सिक्स कम, यानी कि एक्स माइनस सिक्स। ठीक है, तो लेट डिनोमिनेटर एक्स और तो नोमिनेटर कितना हो जाएगा, उससे सिक्स कम, यानी कि एक्स माइनस सिक्स। तो फ्रैक्शन कैसे बनता है आपको पता है, फ्रैक्शन क्या होता है पहले समझ लो आप। जैसे कि मैंने लिखा वन बाई सिक्स, तो जो ऊपर वाला है उसको बोलते हैं नोमिनेटर और जो नीचे वाला है उसको बोलते हैं डिनोमिनेटर, और ये वन बाई सिक्स क्या है, ये फ्रैक्शन है। ठीक है, तो फ्रैक्शन क्या होता है, नोमिनेटर डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर। तो नोमिनेटर कितना है, x माइनस सिक्स है, और डिनोमिनेटर कितना है, x है। तो हमने फ्रैक्शन बना लिया x minus six divided by x, ये हमें क्या मिल गया, ये हमें फ्रैक्शन मिल चुका है। अब हम करेंगे according to question, according to question जैसा इसने कहा है हम वैसा कहेंगे करेंगे। इसने कहा है if three is added to the numerator, ये फ्रैक्शन लिख लो पहले, सबसे पहले फ्रैक्शन लिख लिया x minus six divided by x, ये फ्रैक्शन है। अब ये कह रहा है इस फ्रैक्शन में अगर इस फ्रैक्शन के नोमिनेटर में थ्री ऐड कर दिया जाए, सिर्फ नोमिनेटर में, तो ऊपर वाला है जो उसमें थ्री ऐड कर दिया तो फ्रैक्शन किसके इक्वल हो जाता है, ये फ्रैक्शन क्या बन जाएगा अब टू बाय थ्री के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को करना है। आगे अब आसान हो चुका है हमारा क्वेश्चन। अब हम क्या करेंगे, इसको एक्स ऊपर है, x minus six plus three है, तो ये रह जाएगा, माइनस का सिक्स है प्लस का थ्री है, माइनस का थ्री रह जाएगा। ठीक है, divided by x is equal to two by three. अब हम इसकी क्या कर लेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी, थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी x minus थ्री से, और टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी एक्स से। थ्री को जब हम एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स आएगा, थ्री को जब हम माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का नाइन आएगा। इज इक्वल टू टू की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो टू एक्स आएगा। अब एक्स की वैल्यू निकालेंगे, ये थ्री एक्स है, टू एक्स इधर प्लस है, इक्वल के जब इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, नाइन माइनस का है, इक्वल के जब उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा। थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करेंगे तो बचेगा x, x is equal to nine. ये हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई। अब हम, हमने क्या निकालना है, फ्रैक्शन, यानी कि ओरिजिनल फ्रैक्शन जो हमने शुरू में बनाया था, क्वेश्चन जब स्टार्ट किया था तो क्या बना था, ये बना था x minus six by x. तो x की जगह हम क्या पुट कर देंगे, नाइन पुट कर देंगे, जो x की वैल्यू निकाली है nine minus six by nine. तो नाइन माइनस सिक्स कितना होता है, आप कहोगे नाइन माइनस सिक्स होता है थ्री, थ्री बाय नाइन। अगर इसकी आगे कटिंग करना चाहते हो तो आगे कटिंग हो सकती है, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। तो फ्रैक्शन क्या आया हमारे पास, वन बाय थ्री। ये हमारा क्या आ गया, फ्रैक्शन आ गया, ये हमारा आंसर आ गया। ये क्या है, फ्रैक्शन। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, a man travel two by fifth of his journey by train. एक आदमी है, वो कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करता है ट्रेन से, ठीक है, टू बाय फिफ्थ जो टोटल वो डिस्टेंस ट्रैवल करता है उसका टू बाय फिफ्थ ट्रेन से चलता है वो, और वन थर्ड टैक्सी से चलता है वो डिस्टेंस, वन सिक्स्थ बस से चलता है, और जो डिस्टेंस बच गया टेन किलोमीटर वो पैदल चलता है। Find the length of his total journey, उसकी टोटल जर्नी कितनी थी, यानी कि उसने टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया वो हमें निकालना है। तो देखें, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, कैसे करेंगे। Let length of the total journey, हम टोटल डिस्टेंस उसने जितना कवर करा उसको हमने मान लिया कि एक्स, ठीक है, या एक्स मान लो या एक्स किलोमीटर जो भी है, ठीक है, टोटल डिस्टेंस उसने एक्स कवर किया है। तो अब इस एक्स का टू फिफ्थ उसने ट्रेन के द्वारा चलाया वो, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ट्रेन क्या हो जाएगा, एक्स का टू फिफ्थ, यानी कि two by five of x, of का मतलब मल्टीप्लाई, यानी कि two by five of x, यानी कि टू बाय फाइव एक्स। समझ गए। अब distance travel by taxi, taxi से कितना किया है, वन थर्ड, तो one by three of x, यानी कि वन बाय थ्री एक्स, ठीक है, टोटल डिस्टेंस का निकालना है हर बारी। फिर बस के द्वारा कितना डिस्टेंस कवर किया है, distance travel by bus, one by six of total distance, यानी कि एक्स। और फुट के द्वारा कितना टेन किलोमीटर, ठीक है। तो ये सारा किसमें है, किलोमीटर में है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, बिल्कुल आसान हो चुका है अब हमारा क्वेश्चन। हम क्या लिखेंगे, according to question A T Q, total distance कितना कवर किया उसने उसके हम इक्वल कर देंगे, या total distance covered by man कितना किया है, टोटल डिस्टेंस हमने एक्स माना है, और टोटल डिस्टेंस ये भी तो टोटल डिस्टेंस है, यानी कि सबको प्लस कर देंगे हम और एक्स के इक्वल कर देंगे। Two by five of x plus one by three x plus one by six x plus ten is equal to x, ठीक है। अब क्या करेंगे इसको, क्योंकि ये फ्रैक्शन में है तो इसके नीचे भी आप वन लगा दो और ले लेंगे हम अब एलसीएम। एलसीएम फाइव थ्री और सिक्स का जब हम एलसीएम लेंगे तो ये आएगा थर्टी, फाइव सिक्स जा थर्टी, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स आ गया, ठीक है। और थ्री टेन जा थर्टी, टेन एक्स आ जाएगा यहाँ पे, और सिक्स फाइव जा थर्टी, फाइव एक्स आ गया, और ये यहाँ पे आएगा थ्री हंड्रेड, क्योंकि थर्टी को वन से डिवाइड करेंगे तो थर्टी आएगा, थर्टी को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे three hundred is equal to x, ठीक है। अब ये थर्टी डिवाइड कर, चलो ऊपर वाला सोल्व कर लेते हैं पहले, ट्वेल्व टेन और फाइव, ये कितना हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स, टेन एक्स और फाइव एक्स, ये हो जाएगा हमारे पास ट्वेल्व और ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और five, twenty seven, twenty seven x plus three hundred divided by thirty is equal to x. अब थर्टी इधर डिवाइड कर रहा है, जब इक्वल को उधर जाएगा मल्टीप्लाई कर देगा, तो हमारे पास आया twenty seven x plus three hundred is equal to thirty x. अब आप क्या करोगे, एक्स एक्स वाले एक साइड ले लेंगे और जो कांस्टेंट है उनको एक साइड, तो twenty seven x thirty x plus कर रहा है, इधर जाके कर देगा माइनस, और जब थ्री हंड्रेड प्लस कर रहा है उधर जाके ये हो जाएगा माइनस, तो माइनस का थर्टी है और प्लस का ट्वेंटी सेवन है, तो ये बचेगा माइनस का थ्री एक्स और इधर है हमारे पास माइनस का थ्री हंड्रेड। अब माइनस थ्री एक्स को मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके माइनस थ्री क्या कर देगा, डिवाइड कर देगा। आपको पता है माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। थ्री हंड्रेड को जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, हंड्रेड आ जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी आई हमारी, हंड्रेड।
ठीक है, और यही हमें निकालना था कि उसने टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया है। तो total distance, total distance covered by man या total length of his journey ऐसे भी लिख सकते हैं, जो हमने शुरू में किया था, हंड्रेड किलोमीटर। ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, अब हम इसका देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, a table cost rupees two hundred more than a chair. एक जो टेबल है उसकी कॉस्ट चेयर की कॉस्ट से दो सौ रुपये ज़्यादा है, यानी कि टू हंड्रेड रुपीज़ ज़्यादा है। The price of two tables, दो टेबल्स और थ्री चेयर्स की कॉस्ट टोटल कितनी है, फोर फोर्टीन हंड्रेड। इसने दे दिया कि दो चेयर सॉरी दो टेबल्स और थ्री चेयर्स की कॉस्ट टोटल मिला के कितनी है, फोर्टीन हंड्रेड है। Find the cost of each, दोनों की कॉस्ट हमें निकालनी है, चेयर की कॉस्ट भी और टेबल की कॉस्ट भी। देखो कैसे करेंगे। पहली लाइन क्या कह रहा था, टेबल की कॉस्ट चेयर की कॉस्ट से टू हंड्रेड ज़्यादा है, यानी कि हमें चेयर की कॉस्ट माननी पड़ेगी। चेयर की cost, let cost of chair हमने मान ली रुपीज़ एक्स, तो कॉस्ट ऑफ टेबल क्या हो जाएगी, उससे कितना ज़्यादा, टू हंड्रेड ज़्यादा है, तो ये हो जाएगी rupees x plus two hundred, two hundred इसमें ऐड कर दिया, दो सौ रुपये ज़्यादा है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जैसा जैसा वो क्वेश्चन में कहे कहेगा वैसा हम कर देंगे। इसने कहा था प्राइस ऑफ टू टेबल्स, एक टेबल की का प्राइस कितना है, एक्स प्लस टू हंड्रेड, तो टू टेबल का कितना हो जाएगा, टू से कर देंगे मल्टीप्लाई। और एक चेयर का कॉस्ट कितनी है, एक्स है, तो थ्री चेयर की कॉस्ट कितनी हो जाएगी, थ्री से कर देंगे मल्टीप्लाई, यानी कि थ्री एक्स। फिर इन दोनों को हम कर देंगे ऐड, इसको और इसको, ठीक है, और कर देंगे किसके इक्वल, फोर्टीन हंड्रेड के इक्वल कर देंगे, रुपीज़ फोर्टीन हंड्रेड के, समझ गए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसने कहा था price of two tables, two tables, एक टेबल कितने का है, एक्स प्लस टू हंड्रेड का है, तो टू टेबल क्या हो जाएंगे, टू से कर देंगे मल्टीप्लाई। और price of three chairs, three chairs, एक चेयर एक्स रुपीज़ की है, तो थ्री चेयर कितनी की हो जाएंगी, थ्री से कर देंगे मल्टीप्लाई थ्री एक्स की। और इन दोनों की, इसकी और इसकी, यानी कि टू टेबल्स और थ्री चेयर्स दोनों को मिला के टोटल कॉस्ट कितनी है, फोर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन के, फोर्टीन हंड्रेड के इक्वल कर देंगे, ठीक है, समझ गए। अब इसको आगे हमने सोल्व करना है, हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। देखो अब इसको सोल्व करते हैं हम, टू की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे तो टू एक्स आ जाएगा, टू की मल्टीप्लाई टू हंड्रेड से करेंगे तो फोर हंड्रेड आ जाएगा, प्लस थ्री X is equal to fourteen hundred. अब two x plus three x ये हो जाएगा फाइव एक्स, फोर्टीन हंड्रेड उधर जाके हो जाएगा माइनस, क्योंकि ये प्लस का था। फाइव एक्स की वैल्यू क्या आ गई, ये आ जाएगी फोर्टीन हंड्रेड में से फोर हंड्रेड माइनस करेंगे वन थाउजेंड, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी one thousand divided by five, five से कट करेंगे तो क्या आ गया हमारे पास टू हंड्रेड, एक्स की वैल्यू आ गई टू हंड्रेड। ठीक है, अब जो हमें निकालना था हम वो लिख सकते हैं। हमें क्या क्या निकालना था, हमें दो चीज़ें निकालनी थी, कॉस्ट ऑफ, हमें निकालनी थी cost of, cost of chair, cost of chair कितनी थी, ये थी एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी आई है टू हंड्रेड, यानी कि रुपीज़ टू हंड्रेड। ठीक है, फिर cost of, cost of table, table की कॉस्ट कितनी थी, टेबल की कॉस्ट कितनी थी एक्स प्लस टू हंड्रेड। ठीक है, और एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू कितनी है two hundred, two hundred x की जगह टू हंड्रेड रखेंगे, two hundred plus two hundred यानी कि फोर हंड्रेड, तो इसकी आ गई कॉस्ट फोर हंड्रेड। तो चेयर की, एक चेयर की कॉस्ट टू हंड्रेड और एक टेबल की कॉस्ट फोर हंड्रेड रुपीज़। तो इस तरह से हमने ये क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स है, Anu is four year older than Sunil. जो अनु है वो सुनील से चार साल बड़ी है। ठीक है, एट ईयर एगो, आठ साल पहले Anu was three times Sunil age, Anu की एज सुनील की एज से थ्री टाइम्स थी। Find the ages of Sunil and Anu, Sunil और अनु की एज हमें निकालनी है। तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। इसने पहली लाइन में ये कहा था Anu is four year older than Sunil, Sunil से चार साल बड़ी है अनु, तो सुनील की एज माननी पड़ेगी। Let present age of Sunil x मान लेंगे, एक्स ईयर्स मान लेंगे, तो अनु की एज कितनी हो जाएगी एक्स प्लस फोर, उससे चार साल ज़्यादा। तो let present age of Sunil x years, तो प्रेजेंट एज ऑफ अनु क्या हो जाएगी, उससे चार साल बड़ी है यानी कि एक्स प्लस फोर ईयर्स हो जाएगी इसकी। अब आगे उसने कहा था एट ईयर एगो, आठ साल पहले अनु की एज, ठीक है, सुनील की एज से थ्री टाइम्स थी, तो एट ईयर एगो की एज दोनों की निकालनी पड़ेगी। इस टाइम क्या है, eight year ago Anu's age, इस टाइम अनु की एज एक्स प्लस फोर है, तो आठ साल पहले कितनी थी, यानी कि एक्स प्लस फोर, आठ साल पहले की पूछी तो माइनस एट करना पड़ेगा, यानी कि कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा एक्स माइनस का एट है और प्लस का फोर है, यानी कि माइनस का four, x plus four years उसकी आठ साल पहले एज थी। और सुनील की एज आठ साल पहले, इस टाइम एक्स ईयर है, आठ साल पहले कितनी थी, इसमें से एट माइनस कर देंगे, एक्स माइनस एट ईयर्स।
ठीक है, आठ साल पहले दोनों की एज हमने निकाल ली। अब क्वेश्चन में कहा है इसने थ्री टाइम्स थी, तो ऐसे लिख दो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। एक तरफ आप अनु की एज लिख लो, ठीक है, अनु की एज लिख ली हमने आठ साल पहले की, एक्स माइनस फोर ये थी, और एक तरफ आप, आपने लिख ली एक्स माइनस एट सुनील की एज। अब क्वेश्चन में कहा, क्या कहा था इसने, Anu was three times Sunil age, Anu की एज सुनील की एज से थ्री टाइम्स थी। ये अनु वाली एज है, ये सुनील वाली एज है, ये वाली थ्री टाइम्स थी, अनु की एज थ्री टाइम्स थी, तो थ्री हमने दोनों को इक्वल करना है, तो ये थ्री टाइम थी अनु की एज, तो मल्टीप्लाई थ्री किसको करेंगे, सुनील की एज को करेंगे, इसलिए दोनों ये क्या हो गए, इक्वल हो गए। समझ गए? देखो एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे यहाँ पे मान लो थर्टी ईयर है, यहाँ पे टेन ईयर है, तो अन्नू की एज क्या है, थ्री टाइम्स है, टेन थ्री जा थर्टी। तो इक्वल करने के लिए क्या करूँगा मैं आपको, आ, इसकी एज को, सुनील की एज को मल्टीप्लाई करूँगा थ्री से, तो दोनों क्या हो गए, थर्टी थर्टी नहीं हो गए। इसी तरह से जो अन्नू की एज थी वो थ्री टाइम्स थी, तो इक्वल करने के लिए हमने सुनील की एज को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों इक्वल हो गए। अब आगे हमने इसको बस सोल्व करना है। ये है एक्स माइनस फोर और ये थ्री की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे थ्री एक्स आ जाएगा, थ्री की मल्टीप्लाई एट से करेंगे माइनस का ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। अब एक्स एक्स वाले एक तरफ, एक्स थ्री एक्स प्लस है, इधर जाके हो गया माइनस, और माइनस का ट्वेंटी फोर है, ये माइनस का फोर है, उधर जाके हो जाएगा प्लस का फोर, ये इधर बचेगा माइनस का टू एक्स और यहाँ पे बचेगा माइनस का ट्वेंटी, ठीक है। और अब माइनस टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रही है, उधर जाके कर देगा divide, minus two divided minus twenty divided by minus two, minus से माइनस कैंसिल हो गया और ट्वेंटी से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, टू से आएगा टेन, तो एक्स क्या आ गया, टेन आ गया। यानी कि हमने क्या निकाल दिया, एक्स की वैल्यू निकाल दी अब हमने। तो सुनील की एज, सुनील की एज कितनी भाई, सुनील की प्रेजेंट एज कितनी थी, सुनील्स एज, सुनील की प्रेजेंट एज एक्स ईयर हमने मानी थी, यानी कि एक्स की वैल्यू हमने क्या निकाल ली है, टेन निकाल ली है, तो आ जाएगा ये टेन ईयर्स। और जो दूसरी थी अनु, अनु की एज क्या थी, उससे चार साल, उससे चार साल क्या था, बड़ी थी वो, यानी कि एक्स प्लस फोर थी, तो एक्स कितना है, टेन है, टेन प्लस फोर यानी कि फोर्टीन ईयर्स। ये किसकी आ गई, अनु की एज आ गई, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हमने करना था और हमारी ये जो ब्रेन टीजर की एक्सरसाइज है, ये लास्ट क्वेश्चन था इसका। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।